हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? यार कल सीबीएसई ने सैंपल पेपर लॉन्च कर दिया, लेकिन उसमें बहुत सारी एरर्स हैं और फिलहाल वो एरर की वीडियो मैं अलग बनाऊंगा। अगर आप कमेंट करोगे कि भैया एरर की वीडियो बना दो, क्या गड़बड़ है उस पेपर के अंदर, तो मुझे लगता है सीबीएसई ने बड़ी जल्दबाजी में पेपर आपको दे दिया। फिलहाल मैं आपको बता रहा हूँ इस सैंपल पेपर को, कल तो मैं लाइव था और वो एक घंटे का लाइव था, तो उसमें शायद मैं ये नहीं चाहता कि आपको वो छूट जाए चीज़, तो मैं कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर डिस्कस करना चाहता हूँ, कौन सी यूनिट से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। अगर मैं बात करूँ इलेक्ट्रोस्टैटिक का, तो देखो इलेक्ट्रोस्टैटिक की जो यूनिट हमारी, ध्यान से आप देखिएगा प्लीज़, इलेक्ट्रोस्टैटिक की यूनिट में से चैप्टर वन आता है और चैप्टर टू आता है। इसमें section A, section B, section C, ये सेक्शन बी है, ये सेक्शन सी और ये सेक्शन ए, तीन सेक्शन आएंगे आपके पेपर में। तो अगर मैं आपको बताऊं, मैंने पूरा एनालिसिस करके निकाला है और ये किसी भी आपको गूगल वूगल पर कहीं मिलने वाला नहीं है। सेक्शन ए में इलेक्ट्रोस्टैटिक के सात सवाल दे रखे हैं, सेक्शन बी में छः सवाल और सेक्शन सी में दो सवाल, मतलब टोटल पेपर में पंद्रह सवाल केवल इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट के हैं। कमाल देखिए आप, टोटल क्वेश्चन फोर्टी फाइव आने हैं, जिनमें से पंद्रह सवाल इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के हैं, यानी कि one third, one third, I am saying one third. ये बहुत बड़ा रेशो है बच्चों, इसका मतलब साफ है सीबीएसई ने इलेक्ट्रोस्टैटिक को कुछ ज़्यादा ही वेटेज दे दिया है। Unit number two current electricity, इसमें एक ही चैप्टर है करंट इलेक्ट्रिसिटी। इसमें सेक्शन ए में सात सवाल, सेक्शन बी में छः सवाल और सेक्शन सी में कोई भी सवाल नहीं है, सात और छः तेरह। तो इसके दो ही सेक्शन के सवाल दे रखे हैं, लेकिन फिर भी तेरह, तो काफ़ी बड़ा वेटेज है इसका भी। तो सबसे बड़ा वेटेज इसका इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का, नंबर टू पर करंट इलेक्ट्रिसिटी। अच्छा, अगर हम तीसरी यूनिट की बात करें, मैग्नेटिक मैग्नेटिज्म, इसमें chapter number four, chapter number five. Chapter number four है मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म और चैप्टर नंबर फाइव है मैग्नेटिज्म, जिसमें अर्थ मैग्नेटिज्म की बातें आती हैं। इस चैप्टर को कोई खास ज़्यादा वेटेज तो नहीं कहूँगा मैं, बट फिर भी uh, इसमें सेक्शन ए में पाँच सवाल और सेक्शन बी में काफ़ी ज़्यादा सवाल दिए हैं और बारह सवाल टोटल हो जाते हैं इसके भी। अब ई एम वेव तो हटा दिया है ना, अब यूनिट बची हमारी next E M I and A C, unit four, इसमें चैप्टर छः और सात है, चैप्टर आठ को हटा दिया गया है, उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसमें तीनों सेक्शन को इंक्लूड किया गया है, सेक्शन ए में छः सवाल, सेक्शन बी में चार सवाल और सेक्शन सी में चार सवाल। तो टोटल अगर आप देखोगे फोर्टीन क्वेश्चन यहाँ पर मिल जाते हैं आपको। और यहाँ पर टोटल जो सवाल हैं वो हमारे कितने हो गए देखिए, चार पाँच छः, छः और तीन नौ, नौ और पाँच चौदह, एक और एक दो तीन चार, चार और एक पाँच, फिफ्टी फोर सवाल, क्योंकि हमें चॉइस दे रखी है, करने आपको फोर्टी फाइव है और आपको फिफ्टी फोर सवाल दे रखे हैं, तो काफ़ी ज़्यादा चॉइस, करीब दस सवाल की चॉइस आपको मिल रही है। लेकिन ये मैंने इसलिए आपके लिए एनालिसिस किया है जिससे आपको पता चल जाए किस हिसाब से आपको पढ़ना है। Section A, section B, section C में अलग अलग तरह के सवाल होंगे जो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, वो आपने मेरी लाइव देखी होगी तो उसको देख लेना एक बार। फिलहाल इलेक्ट्रोस्टैटिक अगर कोई बच्चा देखिए पास होना चाहता है, और हाँ इसमें क्या एरर्स हैं, इस सैंपल पेपर में क्या गड़बड़ है, अगर आप चाहते हो वीडियो में बनाऊं तो चूंकि छोटी वीडियो बनाना चाह रहा था तो आप कमेंट कर देना भैया क्या क्या गड़बड़ है, किस तरह सैंपल पेपर में गड़बड़ है और क्या दिक्कत आ सकती है सीबीएसई को, तो मैं एक वीडियो बना दूंगा। सो प्लीज़ कमेंट जरूर कर देना, ठीक है। तो भाई हिसाब से तैयारी कर लेना। और देखो अगर आप केवल दो यूनिट भी कर लेते हो, मतलब यूनिट इलेक्ट्रोस्टैटिक, तो ज़्यादातर बच्चों को इलेक्ट्रोस्टैटिक आती है, है ना। इसको Phod 2.O सीरीज में पढ़ा रहा हूँ, बीच में रुक गई थी, ये भी Phod 2.O सीरीज में आएगा लेक्चर, कल का लाइव भी Phod 2.O में था। तो मैंने कल पूछा था कि मैं लाइव पढ़ाऊँ या one one short video recorded डालूँ, वन शॉर्ट या टॉपिक वाइज, है ना, ये पूछा था मैंने, तो वो भी बता देना आप। तो अगर आपको सिर्फ इलेक्ट्रोस्टैटिक और भाई ईएमआई और एसी ये दो यूनिट आप कर लेते हो, क्योंकि देखो ये पंद्रह नंबर की है और ये चौदह नंबर की है, तो केवल यही दो यूनिट करने से कोई बच्चा आराम से पास हो जाएगा, केवल दो यूनिट करने से, जिसमें टोटल चार चैप्टर आते हैं। तो आसान है, सात चैप्टर आ रहे हैं, चार कर लोगे तो अच्छी तरह नंबर पास हो जाओगे। तो टेंशन लेने की बात नहीं, बहुत बच्चे डर रहे हैं, घबरा रहे हैं, लेकिन हाँ अगर आपको बहुत बढ़िया नंबर लाने, टॉप करना है, क्योंकि इस बार देखो पेपर तो कैंसिल होंगे नहीं, ऑनलाइन हो सकते हैं, कैंसिल नहीं होंगे, सीबीएसई पहले ही कह चुकी है, तो भाई शुरू से पढ़ते रहो, ठीक है, पढ़ना जरूरी है। वैसे भी नॉलेज तो काम आती है। लास्ट ईयर कोरोना था, इसलिए मैंने आंदोलन चलाया कैंसिलेशन के लिए, और जान को बहुत खतरा था, लेट हो गए थे बहुत ज़्यादा, और सीबीएसई की तैयारी भी नहीं थी। इस बार सीबीएसई वेल प्रिपेयर्ड है, सीबीएसई ने पूरा परफॉर्म लगा दिया। हाँ, सीबीएसई के सैंपल में बहुत गड़बड़ है, जो मैं बताऊंगा अगर आप कमेंट करोगे। Thank you very much, love you all.